एक बार की बात है, ऊंचे पेड़ों और चमकती जलधाराओं के बीच बसे एक रहस्यमय जंगल में दो अप्रत्याशित दोस्त रहते थे, Luna, जिज्ञासु लोमड़ी, और Oliver, साहसी गिलहरी। एक धूप भरी सुबह, Luna को जंगल के बीचों बीच एक छिपे हुए रास्ते पर ठोकर लग गई। खोज करने के लिए उत्सुक, उसने Oliver को बुलाया, जो तुरंत यात्रा में उसके साथ शामिल हो गया। जैसे जैसे वे अज्ञात की ओर आगे बढ़े, उन्हें रास्ते में चुनौतियों और बाधाओं का सामना करना पड़ा। उनकी मित्रता की परीक्षा तब हुई जब वे एक खतरनाक खड्ड के पास पहुंचे जो उनका रास्ता रोक रही थी। पार करने का कोई रास्ता नहीं होने के कारण Luna और Oliver को एक कठिन दुविधा का सामना करना पड़ा, लेकिन जरूरत के क्षण में उन्हें पता चला कि सच्ची दोस्ती की कोई सीमा नहीं होती। अटूट दृढ़ संकल्प और teamwork के साथ Luna और Oliver ने बाधा को दूर करने के लिए एक चतुर योजना तैयार की। साथ में उन्होंने एक अस्थायी पुल बनाने के लिए लताओं और शाखाओं को इकट्ठा किया, जिससे वे खड्ड को सुरक्षित रूप से पार कर सकें और अपना साहसिक कार्य जारी रख सकें। जैसे ही वे दूसरी ओर उभरे, Luna और Oliver का स्वागत सुनहरी धूप में नहाए हुए एक छिपे हुए घास के मैदान के मनमोहक दृश्य ने किया। अपने परिवेश की सुंदरता से अभिभूत होकर उन्हें एहसास हुआ कि उनकी दोस्ती उन्हें इस जादुई जगह तक ले गई है। मंत्रमुग्ध जंगल में Luna और Oliver ने मूल्यवान सबक सीखा कि दोस्ती एक शक्तिशाली शक्ति है जो किसी भी चुनौती पर विजय प्राप्त कर सकती है। साहस, करुणा और एक दूसरे पर अटूट विश्वास के साथ वे दोस्ती के अटूट बंधन में हमेशा के लिए बंधे हुए अनगिनत साहसिक कार्यों पर निकल पड़े।